Hello students, welcome to my channel. तो आज हमारा प्रोबेबिलिटी चैप्टर का पार्ट टू रहेगा, जिसमें क्वेश्चन करेंगे हम 2015 टू 2016 में जो भी क्वेश्चन पेपर आए थे, ठीक है, जिसमें केटी रेगुलर सब कवर हो जाएगा और उसके प्रोबेबिलिटी के कुछ क्वेश्चन है वो हम कंप्लीट करेंगे 15 और 16 के केटी और रेगुलर दोनों के पेपर के, ठीक है। जो देखो ये जो चैप्टर है उसमें थियरी चार मार्क्स की पूछेंगे और जो क्वेश्चन है वो भी 11 मार्क्स तक के क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मतलब टोटल अप्रॉक्स 15 मार्क्स का क्वेश्चन इसमें से आ सकता है, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहला क्वेश्चन जो है, और देखो ये जो पार्ट टू है उससे पहले आप अपना जो फॉर्मूला का बेसिक है पार्ट वन के अंदर वो कंप्लीट कर लो और उसकी फॉर्मूला सारी लिख लो अपनी बुक्स में, और फिर जाके ये वीडियो को देखते टाइम वो फॉर्मूला को गो थ्रू करो, ठीक है। तो बेटर समझ में आएगा और पूरा पता भी चलेगा कि जो मैंने फॉर्मूला समझा है उसकी क्या यहाँ पर इंपॉर्टेंस है, क्या उस हिसाब से क्वेश्चन होंगे कि नहीं होंगे। देखो यहाँ पर आपके पास क्या लिखा है, if A equals to two P B और इक्वल्स टू पी और ए स्लैश बी करके दे रखा है, मतलब कंडीशनल प्रोबेबिलिटी। मतलब देखो यहाँ पर आपको P of A equals to two P of B equals to P A slash B, ऐसे करके आपको सबकी इक्वल वैल्यू, एक कॉमन वैल्यू दे रखी है 0.4 सबकी। अब यहाँ पर आपको फाइंड आउट क्या करना है, तो फाइंड आउट करना है A and B both happen. Both happen मतलब देखो ए बी हैपन हो मतलब ए एंड बी मतलब इसका इंटरसेक्शन ये फाइंड करना है, इसका मतलब ये हो जाता है। और देखो मैंने आपको समझाया भी हुआ है प्रीवियस लेक्चर में, प्रीवियस वीडियो अगर आपने देखा हो वहां पर at least one, at least one आते है तो आपको उसको ये फाइंड करना पड़ेगा यूनियन, ठीक है। तो देखो पहले के वीडियो में मैंने पूरा समझाया हुआ है कि जब A and B both happen मतलब दोनों एक साथ अकर हो तो आप इंटरसेक्शन करोगे, और एटलीस्ट वन हैपन अगर एटलीस्ट वन इवेंट अकर हो तो ए यूनियन बी करते हो। तो चलिए ये क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए देखो क्या करना है, ए की जो वैल्यू है वो कितनी होगी, ए की जो वैल्यू है वो कितनी रहेगी 0.4, मतलब पी ऑफ ए की जो वैल्यू है वो 0.4 रहेगी, मतलब ए की वैल्यू आपको देख के रखी एकदम लास्ट में। फिर ये जो बी की वैल्यू है वो भी आपको दे के रखी, मतलब 2 P of B equals to 0.4। अब सवाल ये होता है यहाँ पर तो टू बी तो है मल्टीपल में, तो आप उसको क्या करोगे 0.4 के साथ 2 को डिवाइड कर दोगे, मतलब आपका आंसर आएगा 0.2।
ठीक है, और इसकी तो वैल्यू आपको दे ही रखी है P of A slash B zero point four, मतलब सबको इक्वल्स टू कर लेंगे। देखो पहला वैल्यू, ये दूसरी वैल्यू और ये तीसरी वैल्यू, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबको इक्वल टू इक्वल टू करके 0.4 लिखना है। अब जाके आपको देखना है कि आपको कैलकुलेशन जिसकी करनी है क्या उसके फॉर्मूला आपको याद है, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पर एटलीस्ट वन हैपन पूछा है और A and B both happen पूछा है। तो देखो solution कैसे करना है, तो आपके पास P of A slash B का फॉर्मूला पता होना चाहिए पहले तो, क्योंकि आपको पता है उसका आंसर दे रखा है। देखो ए बी का आंसर आपके पास यहाँ पे दे रखा है, तो सीधी बात है ए स्लैश बी का आंसर दे रखा है, तो यहाँ पर आपको करना है P of A intersection P of A intersection B, और डिवाइड में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर बी है तो यहाँ पर आप बी से डिवाइड कर दो। अब इसकी वैल्यू देखो आपको 0.4 दे के रखी है, मतलब आप 0.4 लिख दो और इक्वल्स टू करके ए इंटरसेक्शन बी, और यहाँ पर क्या है बी, बी की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू क्या है, तो बी की वैल्यू देखो यहाँ पर आपको देख के रखी है क्वेश्चन के अंदर, ये रही 0.2 हमने फाइंड किया था, तो वो वैल्यू आप यहाँ पर डिवाइड कर दो 0.2, मतलब ये सामने चला गया तो क्या होगा, मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लिकेशन कितना आ रहा है, ठीक है, मल्टीप्लाई कर लो और पता चला 0.08 आएगा। क्या आने वाला है, 0.08, ठीक है। ये आपका ए इंटरसेक्शन बी का वैल्यू आ गया, देख लो, ठीक है। उसके बाद अगर क्वेश्चन में अगर आप देखते हो एटलीस्ट वन हैपन पूछा, मतलब एटलीस्ट वन जब आपको क्वेश्चन में पूछते हैं तो मैंने आपको बोला था कि क्या फॉर्मूला यूज करना है। प्रीवियस वीडियो में मैंने सब समझाया हुआ है। A plus B minus A intersection B, ये आपको मैंने बताया था। अब देखो सब कुछ अवेलेबल है आपके पास, देखो ए भी अवेलेबल है, बी भी अवेलेबल है और इंटरसेक्शन तो जस्ट अभी अभी हमने फाइंड आउट किया था, मतलब 0.4 प्लस 0.2 और माइनस 0.08, मतलब टोटल कर लो क्या आंसर आ रहा है, ठीक है। 0.4 प्लस 0.2 माइनस 0.08 कितना आ गया, 52, मतलब यहाँ पर 0.52 आंसर आ गया आपका, फाइनल खत्म हो गया ये क्वेश्चन।
ठीक है, तो 2015 के पेपर में ये क्वेश्चन पूछा गया था यूनिवर्सिटी में, चार मार्क्स का क्वेश्चन, ठीक है, दो दो मार्क्स दोनों के। चलिए आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन। अब देखो ये जो सेकंड क्वेश्चन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और थोड़ा टफ भी है, तो थोड़ा समझने की कोशिश करना, ठीक है। जिसका प्रोबेबिलिटी का लॉजिक क्लियर है पहले से तो उसको थोड़ा जल्दी समझ में आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है। और जिसका वीक है वो पहले थोड़े कॉमन के क्वेश्चन करेंगे, पहले कॉमन जो क्वेश्चन है प्रोबेबिलिटी के वो करें, फिर इसके ऊपर आए तो ये बेटर में समझ में आ सकता है। देखो आपको क्या लिखा है, there are seven men and certain women in a group. मतलब एक ग्रुप में मैन कितने हैं, सेवन, ओके, वुमेन कितनी है नहीं पता। देखो वुमेन नहीं पता, मतलब मैन पता है कि सेवन है, वुमेन नहीं पता। तो जो नहीं पता उसको हम एज्यूम कर लेते हैं, चलो एक्स, तो सेवन प्लस एक्स हो गया, ठीक है। दोनों का टोटल करें तो टोटल ग्रुप में कितने लोग होंगे, तो सेवन मैन और प्लस एक्स वुमेन, वही नहीं पता वुमेन कितनी है। आगे बढ़ते हैं, the probability of selecting two women from the group is one upon five, okay. मतलब देखो क्वेश्चन के अंदर आपको क्या दे रखा है, probability, probability of selecting two women from the group क्या निकाला, तो प्रोबेबिलिटी क्या निकाली उन लोगों ने, one upon five, sorry fifteen, one upon fifteen, one upon fifteen उन्होंने प्रोबेबिलिटी बता दी। मतलब प्रोबेबिलिटी आपके पास है, आपको कोई ढूँढने नहीं जाना प्रोबेबिलिटी, आपको किसको ढूँढने निकलना है, वुमेन को, ठीक है। कितनी वुमेन थी उस ग्रुप में, मतलब एक्स की वैल्यू कितनी थी वो फाइंड करनी थी। तो देखो सबसे पहले आपको क्वेश्चन के अंदर क्या करना चाहिए, जो टोटल इवेंट बनाना, जिसको आप एन बोलते हो। टोटल इवेंट हमेशा टोटल में से ही बनता है। टोटल क्या है, तो सेवन प्लस एक्स, ठीक है, टोटल क्या है seven plus x C two. क्यों टू, क्योंकि आप कितने लोगों को सिलेक्ट कर रहे हो, टू। अब आपको यहाँ पर फेवरेबल इवेंट बनाना है, ठीक है, मतलब टोटल आपको यहाँ पर टोटल फेवरेबल इवेंट निकालना।
ओके, आपको यहाँ पर टोटल फेवरेबल इवेंट निकालने। ओके, अब फेवरेबल इवेंट जो निकालने वो आपको कौन से निकालने होते हैं? फेवरेबल इवेंट जिसको निकालते हैं उसको हम एम बोलते थे। मतलब देखो आपको पहले तो टोटल इवेंट निकालने थे और दूसरा फेवरेबल इवेंट निकालना। और फेवरेबल इवेंट मतलब कि आपको क्या सिलेक्ट करना, तो सिलेक्टिंग टू वुमेन। क्या सिलेक्ट करना था? सिलेक्टिंग टू वुमेन, मतलब आपको दो वुमेन को सिलेक्ट करना था। तो मतलब आप फेवरेबल इवेंट भी टू वुमेन का ही लोगे। मतलब इधर वुमेन कितनी है, देखो वुमेन है आपके पास यहाँ पर एक्स, तो मतलब एक्स सी टू। अब इसको सॉल्व करना है, अब इसको सॉल्व करना है, कैसे सॉल्व करोगे? देखो यहाँ पर इसको सॉल्व करने के लिए आपको मैंने प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगर आप यहाँ पर फाइव सी टू लेते हो तो फाइव सी टू का मतलब क्या करते, पाँच है तो पाँच और फिर इंटू चार, मतलब फाइव इंटू फोर करते थे। और डिवाइड में क्या लेते थे, यहाँ पर टू है तो मतलब यहाँ पर टू इंटू वन करते थे, ठीक है। मतलब देखो यहाँ पर दो है ना, तो आप क्या करते थे, ऊपर जो फाइव था वो फाइव रख लेते थे और यहाँ पर फाइव में से क्या करते थे, एक कम करते। मतलब ये जो चार लिखते हो, चार कैसे लिखते हो, फाइव माइनस वन होता है ना वो, तो मतलब ऊपर एक एक कम करके मल्टीप्लाई करते हैं, ऐसे दो डिजिट ऊपर लेते हैं, दो डिजिट नीचे लेते हैं, मतलब फाइव इंटू फोर और टू इंटू वन, मतलब दो नंबर ऊपर होगा, दो नंबर नीचे होगा। और यहाँ पर तो आप ये देखोगे तो सर यहाँ पर तो हमारे पास सेवन प्लस एक्स है, यहाँ पर तो हमारे पास सेवन प्लस एक्स है, प्रॉब्लम यहाँ फंस रही है अपनी। तो देखो उसको कैसे करना है, सेवन प्लस एक्स को रख दो और फिर सेवन प्लस एक्स में से एक कम कर दो। जैसे पहले उसमें मैंने क्या बताया, फाइव पहले रख दो फिर फाइव में से एक कम कर दो, तो क्या आता था, फोर आता था, फोर। तो यहाँ पर भी आप ऐसे ही करो, सेवन प्लस एक्स, तो सेवन प्लस एक्स और सेवन के बाद क्या हो जाएगा, सिक्स प्लस एक्स, ठीक है। डिवाइड में क्या हो जाएगा, टू इंटू वन, जो हम करते थे, समझे। इसको देखो एक तरीके से है ना, इसको ऐसे देखो, सेवन सी टू होता तो आप क्या करते मुझे ये बताओ। आप पहले सेवन सी होता तो क्या करते, सेवन सी टू, तो आप ऐसे करते ना, सेवन इंटू सिक्स और divide by two into one, ये करते कि नहीं करते। और यहाँ पर सेवन के साथ साथ प्लस एक्स भी है तो हम यहाँ पर भी प्लस एक्स लगा देंगे, यहाँ पर भी प्लस एक्स लगा देंगे, एक ही बात हो गई ना, सेम ही तो बन गया ये।
क्लियर? अब तो क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। बस आपको थोड़ा बेसिक पता होना चाहिए, अगर वही नहीं पता होगा तो फिर कोई मतलब नहीं है इस चैप्टर अभी सॉल्व करने का। चलो इसको अगर आप मल्टीप्लाई करते हो तो दो, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो x है तो x लिख दो और यहाँ पर x में से एक कम करोगे तो क्या हो जाएगा x minus one. जैसे ऊपर सेवन, सेवन के बाद सिक्स लिया तो सिक्स क्यों लिया, क्योंकि सेवन में से एक माइनस करके लिया। वैसे यहाँ पर भी x है तो x में से एक कम करके x minus one लेंगे और नीचे टू इंटू वन मतलब यहाँ पर x और x minus one और डिवाइड बाई टू होता है। अब आपको यहाँ पर प्रोबेबिलिटी की बेसिक पता होनी चाहिए। प्रोबेबिलिटी कैसे निकाला जाता है, m मतलब favourable event divide by total event. अब आपको पता है प्रोबेबिलिटी तो वन अपन फिफ्टीन दे रखी है क्वेश्चन में, वो थोड़ी ढूँढने निकलना है, वो तो दे रखी है क्वेश्चन में, ये रखा। आपको तो वुमेन निकालनी है, मतलब देखो m की वैल्यू क्या आई थी, तो देखो m की वैल्यू आई थी, फेवरेबल इवेंट आया था x x minus one divide by two और उसके डिवाइड में सेवन प्लस एक्स और six plus x divide by two. ये दो कैंसिल हो गया, ठीक है, ये दो तो कैंसिल हो गया, तो रह क्या गया one upon fifteen equals to x x minus one divide by seven plus x और सिक्स प्लस एक्स। ये आपका काम हो गया। अब यहाँ पर आपको मल्टीप्लिकेशन करना है क्रॉस, मतलब देखो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो तो क्या हो जाएगा seven plus x into one मतलब सेवन प्लस एक्स और सिक्स प्लस एक्स और इक्वल टू करके फिफ्टीन एक्स के साथ एक्स प्लस वन कर। ओके, अब यहाँ पर आप उसको मल्टीप्लाई करो, देखो क्या मल्टीप्लाई करोगे, देखो सेवन इंटू सिक्स करो तो क्या आता है forty two plus seven x plus six x और प्लस एक्स का स्क्वायर, ये आपका पहला ब्रैकेट बन जाएगा। ठीक है, कैसे देखो सेवन इंटू सिक्स हो गया, फिर सेवन इंटू एक्स हो गया, फिर सिक्स इंटू एक्स हो गया और फिर six into x into x हो गया। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर फिफ्टीन एक्स को यहाँ से मल्टीप्लाई करो तो फिफ्टीन एक्स स्क्वायर हो गया और माइनस फिफ्टीन एक्स हो गया।
ये कंप्लीट हो गया आपका। उसके बाद यहाँ पर आपको करना है 42 प्लस क्या होगा, 7 प्लस 6 13 होता है ना, तो 13x plus x square equals to 15x square minus 15x। अब क्या करोगे तो देखो यहाँ पर ज़ीरो कंसीडर करके सभी वैल्यू को सामने के तरफ ट्रांसफर कर दो। जैसे ये देखो फोर्टी एक्स स्क्वायर है, ये एक्स स्क्वायर है वो इक्वल टू के उस साइड चला जाए तो मतलब माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ये थर्टीन एक्स है वो इक्वल टू के उस साइड चला जाए तो माइनस थर्टीन एक्स हो जाएगा, और ये फोर्टी टू है वो भी उस साइड चला जाए तो माइनस फोर्टी टू हो जाए। मतलब सबको सामने की तरफ ट्रांसफर कर दो राइट साइड, ठीक है, लेफ्ट साइड है तो उसको राइट साइड ट्रांसफर कर दो तो माइनस हो जाएगा प्लस का। अब देखो जो प्लस माइनस होने वाला है उसको प्लस माइनस करो, जैसे 15x और यहाँ पर x मतलब 14x स्क्वायर हो रहा है, ठीक है, ये 15x और ये 13 मिला के 28x हो जाएगा और माइनस फोर्टी टू हो जाएगा, ठीक है। और आगे क्या करोगे, आगे ज़ीरो और यहाँ पर देखो 14 दिख रहा है, यहाँ पर 28, यहाँ पर 42, मतलब अगर आप देखते हो तो सब कुछ कॉमन निकल सकता है, ठीक है, सब कुछ कॉमन निकल सकता है ना, मतलब देखो 14 कॉमन निकल सकता है तो बचेगा क्या एक्स स्क्वायर। फिर यहाँ पर अगर 28 में से 14 कॉमन निकल गया तो 2x, और यहाँ पर क्या बचेगा 3, ठीक है। चलिए अब ये जो 14 जो आपने कॉमन निकाला वो 0 के डिवाइड में ले लो तो आपको यहाँ पर क्या वैल्यू मिलती है 0, ठीक है, 0 के डिवाइड में 0 हो जाएगा। अब यहाँ पर इसके फैक्टर बनाने पड़ेंगे आपको, यहाँ पर इसके फैक्टर बनाने पड़ेंगे। कैसे फैक्टर बनाओगे तो देखो x का स्क्वायर माइनस, ठीक है, सिर्फ दो को बीच में से छोड़ दो और माइनस थ्री। ये मैंने आपको लिमिट के चैप्टर में सिखाया है, वहाँ पर आप उस वीडियो में जाके देख सकते हो। क्या फैक्टर बनेंगे, देखो माइनस थ्री के दो फैक्टर ऐसे बनाओ जिसमें बीच में टू भी आना चाहिए। तो देखो three into one, three into one करोगे तो थ्री हो सकता है, और थ्री एक्स और प्लस वन एक्स करोगे तो बीच में जो माइनस दो आना चाहिए वो भी आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर अब देखो कॉमन निकालो, यहाँ पर x, x माइनस थ्री और यहाँ पर प्लस वन मतलब x माइनस थ्री, तो आपका यहाँ पर दो ब्रैकेट बनेगा। और देखो ज़ीरो के साथ x माइनस थ्री और x प्लस वन भी कंसीडर कर लो।
हो गया। और फिर आप चेक कर लो zero equal to x minus three या तो फिर zero equal to x plus one. और यहाँ पर x की वैल्यू देखो थ्री जो है वो राइट साइड से अगर लेफ्ट साइड जाता है तो मतलब वो क्या हो जाना है प्लस, मतलब x की वैल्यू आपको मिल जाएगी x equal to three. और यहाँ पर x की वैल्यू अगर वो देखो प्लस वन जो अगर है वो सामने चला जाए तो माइनस वन हो जाएगा। मतलब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हुई, दो वैल्यू मिल गई। अब इनमें से कौन सी आपके पास वुमेन की वैल्यू होगी, तो देखो वुमेन जो होती है वो एब्सोल्यूट नंबर में होती है, वो कभी नेगेटिव नहीं हो सकती। ठीक है, आपके सामने दस आदमी खड़े हैं तो आप उसको दस ही बोल सकते हो, ऐसा थोड़ी बोल सकते हो माइनस दस आदमी खड़े हैं। ठीक है, तो समझो जो आप काउंटिंग करते हो मैन वुमेन वो सब तो एब्सोल्यूट मतलब परफेक्ट नंबर में ही होता है और वो पॉजिटिव नंबर होता है। मतलब यहाँ पर जो वुमेन है वो x की जो वैल्यू हमको डिफाइन करनी थी वो थ्री आएगी। ठीक है, माइनस नॉट पॉसिबल, माइनस में आंसर आया तो वो पॉसिबल नहीं है, मतलब यहाँ पर लिख देंगे नॉट पॉसिबल. ओके, चलो ये कंप्लीट हो गया। देखो अच्छा क्वेश्चन था, बहुत बार Exam में पूछा है, थोड़ा टफ है लेकिन देख के कंप्लीट कर सकते हो। There are five red ball and three white ball in the basket. Okay, मतलब देखो एक बास्केट में कुछ रेड बॉल है, देखो मैंने नीचे बता दिया है कि यहाँ पर कुछ रेड बॉल बताया, पांच रेड बॉल है और थ्री वाइट बॉल है एक बास्केट के अंदर। टू बॉल आर ड्रोन, अच्छा दो बॉल सिलेक्ट करने रैंडमली। ओके, तो आपको पहले में क्या पूछा गया, find a probability both are the same colour, और दूसरा पूछा है डिफरेंट कलर। ठीक है, दोनों सेम कलर के होने चाहिए या तो दोनों अलग अलग कलर के होने चाहिए, ये पूछा है। अब देखो सबसे पहला काम तो आपको ये करना है, ये कितने बॉल थे रेड वाले पांच, वाइट वाले बॉल कितने थे तीन, टोटल कितने हो गए आठ। ठीक है, सबसे पहले तो ये आप करना है। फिर आपको यहाँ पर टोटल इवेंट निकालना है, फिर आपको यहाँ पर टोटल इवेंट निकालना है। ओके, उसके बाद टोटल इवेंट कैसे निकालोगे, तो टोटल में से, मतलब n की वैल्यू आपको देखो यहाँ पर आठ दे रखी है, मतलब टोटल आठ में से आप कितने बॉल सिलेक्ट करोगे, तो यहाँ पर बोला गया दो बॉल सिलेक्ट करोगे। तो पहले तो इतना कर दो एट सी टू, और एट सी टू कैसे लिखते, एट इंटू सेवन, और मैंने बोला टू इंटू वन डिवाइड में भी करना है। ठीक है, मतलब दो डिजिट, दो दो नंबर ऊपर और दो नंबर नीचे, मतलब इसको मल्टीप्लाई करोगे और डिवाइड करोगे तो अट्ठाईस आएगा, मतलब टोटल अट्ठाईस इवेंट बन सकते हैं। ठीक है, आठ बॉल में से अगर दो बॉल को सिलेक्ट करने चाहते हो तो। अब यहाँ पर आपको फेवरेबल इवेंट के बारे में बोला गया। ठीक है, तो चलो उसकी बात बोलते हैं। देखो पहला पॉइंट ये पूछा गया, मतलब इवेंट ए क्या बोला गया, तो both are same colour, okay, दोनों सेम कलर के होने चाहिए। तो अब उसके फेवरेबल इवेंट के कौन से हो सकते हैं? ओके, फेवरेबल इवेंट कौन से हो सकते हैं? तो बोथ आर सेम कलर का मतलब क्या हो गया कि दोनों एक ही कलर के आने चाहिए। मतलब देखो both are red, both are red, या तो फिर बोथ आर वाइट। ओके, मतलब देखो आपको सेम कलर के पूछे तो सोचो कि आपके सामने दस जो बॉल पड़े हैं उसमें से अगर आपको दो बॉल लेने और दोनों सेम कलर के आने चाहिए, दो ही लेने आपको, दो से ज्यादा नहीं लेने, तो आपके पास ऑप्शन रहेगा कि क्या दोनों आप रेड ले लो तो या तो फिर दोनों वाइट ले लो, तो ही तो सेम कलर के पॉसिबल है, अदरवाइज तो पॉसिबल है ही नहीं। तो उसके फेवरेबल इवेंट कैसे हो जाएँगे? तो देखो पाँच में से अगर दोनों ले लेते हो रेड वाले, मतलब फाइव सी टू हो गया, और, और का मतलब होता है बीच में प्लस, और तीन में से अगर आप दो लेते हो तो मतलब थ्री सी टू। अब फाइव सी टू का अगर मैंने आपको बताया था उस हिसाब से कैलकुलेट करते हो तो उसका आंसर दस आएगा, और थ्री सी टू का अगर आप आंसर निकालते हो तो आंसर आएगा थ्री, मतलब थर्टीन आंसर आ गया। प्रोबेबिलिटी निकाल लो, P of A equals to M upon N, मतलब थर्टीन डिवाइड बाई ट्वेंटी एट, ठीक है, थर्टीन डिवाइड बाई ट्वेंटी एट ये आपका आंसर आ गया। क्लियर। उसके बाद आपको सेकंड में पूछा गया है कि डिफरेंट कलर, मतलब देखो आपको पूछा गया है इवेंट बी, दूसरा इवेंट निकालते, बोथ आर डिफरेंट कलर, मतलब उसके फेवरेबल इवेंट कैसे निकालोगे, एम बोलो, मतलब दोनों अलग अलग कलर के आने चाहिए। मतलब देखो आप दो बॉल ले रहे हो, दोनों अलग अलग कलर के, मतलब वन is red and one is white, तभी तो अलग-अलग कलर के हो सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखो, अब यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर आपको एंड यूज करना पड़ेगा, because आपको दो बॉल लेने हैं और दोनों अलग-अलग कलर के होने चाहिए। तो आप सोचो कि एक रेड होगा और एक क्या होगा, वाइट, एक रेड एंड एक वाइट। ओके, तो यहाँ पर आपके पास रेड कितना था, तो देखो रेड जो थे आपके पास क्वेश्चन में पाँच थे, ठीक है। आपके पास रेड कितने थे क्वेश्चन में, पाँच थे, और वाइट कितने थे, तीन। तो दोनों में से एक एक बॉल लेना, मतलब फाइव सी वन एंड का मतलब हो जाता है मल्टीप्लाई, और थ्री सी वन मतलब देखो अगर आप ये चैप्टर जब भी करते हो तो और जब अप्लाई करते हो तो आप देखोगे प्लस, और जब एंड अप्लाई करते हो तब आपको देखना है मल्टीप्लाई, ठीक है। तो यहाँ पर आप फाइव सी वन का मतलब फाइव और थ्री सी वन का मतलब थ्री, फिफ्टीन हो गया। और यहाँ पर आप प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हो पी ऑफ ए मतलब एम अपन एन, तो देखो twenty, fifteen divide by twenty eight हो सकता है आपका जो एन था वो कितना आया था, ट्वेंटी एट कंप्लीट। और भी अगर आप कैंसिल करना चाहते हो तो कैंसिल करो, देखो कैंसिल नहीं करोगे, ठीक है, जो आंसर है वो भी सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। चलिए, तो ये आपका काम हो गया, क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। चार मार्क का क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो पाँच मार्क्स के लिए पूछा गया है, और ये क्वेश्चन में आपको देखो क्या करना है। पहले the probability of solving the example by Kanu one upon three and the probability not solving, यहाँ पर ध्यान रखना, यहाँ पर सॉल्विंग दे रखा है और यहाँ पर नॉट सॉल्विंग दे रखा है, मतलब कनु क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए उसकी प्रोबेबिलिटी है और कनु क्वेश्चन, मनु जो है वो क्वेश्चन को सॉल्व ना कर पाए उसकी प्रोबेबिलिटी है। देखो three upon five, both are the trying the trying to solving the example, find out the probability at least, देखो वापस पूछा at least one can solve the example, और यहाँ पर पूछा है no one can solve the example. Okay, चलिए तो फाइंड करते हैं, पाँच मार्क्स के लिए क्वेश्चन है। तो देखो आपको सबसे पहले लिखा है probability of solving example by Kanu, मतलब कनु ने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, उसकी प्रोबेबिलिटी है P of A equals to क्या आ जाएगा वन अपन थ्री, ये आपको क्वेश्चन में देख के रखा था, ठीक है। और यहां पर एक चीज नोट करना, probability of not solving example by Manu. मतलब देखो यहां पर नॉट सॉल्विंग लिखा है, मतलब जो मनु है ना उसको क्वेश्चन सॉल्व करना नहीं आ रहा है, वो क्वेश्चन गलत कर रहा है, उसकी प्रोबेबिलिटी है, तो वो आपको बी डैश करके बतानी है, क्योंकि वो सॉल्व नहीं कर रहा है उसकी प्रोबेबिलिटी है। मतलब आपको बताना है थ्री अपन फाइव। क्या बताना है? थ्री अपन फाइव। यहां पर इतना करने के बाद आपको पूछा गया है कि both trying to solve the example, मतलब दोनों मिलके अगर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, दोनों को क्वेश्चन दिए, दोनों क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, at least one can solve the example, ऐसा क्वेश्चन में पूछा है। मतलब अगर फर्स्ट क्वेश्चन पे अगर ध्यान दे हमें, तो यहाँ पर पूछ लिया है कि at least one can solve the example, मतलब एटलीस्ट एक आदमी तो सॉल्व करे ही करे, या तो कनु करे या तो मनु करे, इसका मतलब ये हो जाएगा। और मैंने आपको बताया भी है, जब भी एटलीस्ट वन आ गया तो आप उसके जगह पर क्या यूज कर सकते हो, तो P of A union B, और ए यूनियन बी का मतलब हो जाएगा कनु सॉल्व करे, या तो मतलब देखो अभी मैंने बताया कि और कनु सॉल्व करे और मनु सॉल्व करे, दोनों में से कोई एक सॉल्व करना चाहिए, मतलब यहाँ पर पी ऑफ बी आना चाहिए। अब पी ऑफ बी कैसे निकालेंगे वो देख लेंगे। और यहाँ पर क्या ऐसा नहीं हो सकता इंटरसेक्शन हो माइनस होगा, क्यों ऐसा नहीं हो सकता कि कनु को कनु को क्वेश्चन दिया, कनु भी करेक्ट सॉल्व कर रहा है, और कनु, मनु को क्वेश्चन दिया और मनु भी करेक्ट सॉल्व कर रहा है, हो सकता है ना, दोनों सॉल्व कर सकते हैं करेक्टली। तो मैं यहाँ पर इसको अगर ऐसे लिखूं कि probability of solving example by Manu, अगर मनु करेक्ट सॉल्व कर ले, मतलब देखो मनु का गलत सॉल्व करने का चांस यहाँ पर दिया था, मतलब अगर मुझे पी ऑफ बी निकालना है क्वेश्चन में, तो याद करो मैंने कल आपको वीडियो में, प्रीवियस वीडियो में बताया था कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट के बारे में कि अगर कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट आपको निकालना है तो आप बी डैश ऐसे कर सकते हो, वन माइनस बी डैश करोगे तो आपको बी मिल जाएगा, या तो बी डैश ढूंढना है तो वन माइनस पी बी कर लो तो भी आपको चल जाएगा। मतलब देखो one minus three upon five मतलब क्या होगा, देखो थ्री अपन फाइव ऐसे जब भी होता है तो फाइव में से थ्री माइनस कर दो, कितना हो जाता है टू, टू अपन फाइव।
ठीक है, मतलब देखो यहाँ पर इसका आंसर मिल गया मेरे पास वन अपन थ्री, मतलब ये आ गया वन अपन थ्री, ये भी मेरे पास आ गया टू अपन फाइव। ठीक है, अब इंटरसेक्शन नहीं है अपने पास। अब देखो इंटरसेक्शन निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, ए इंटरसेक्शन बी का मतलब क्या हो जाएगा, बोथ कैन सॉल्विंग एग्जाम्पल। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि दोनों सही सॉल्व कर ले? ठीक है, हो सकता है। देखो प्रोबेबिलिटी में पूरी पूरी पॉसिबिलिटी सब कुछ देख लेना है। ठीक है, तो हो सकता है ना दोनों सॉल्व कर ले, मतलब यहाँ पर P of A intersection B, अब ए इंटरसेक्शन बी का मतलब कैसे ढूंढते हैं, देखो ए इंटू बी करके ढूंढ सकते हैं। मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि कन, अ, अगर कोई इंडिपेंडेंट क्वेश्चन हो, मतलब देखो यहाँ पर दोनों क्वेश्चन, दोनों को क्वेश्चन सॉल्व करके करने के लिए दे रखा है ना, कनु और मनु को, तो वो दोनों इंडिपेंडेंट है। ठीक है, तो वो दोनों इंडिपेंडेंट इवेंट हो गए। कनु सॉल्व करेगा वो अपने हिसाब से करेगा, मनु सॉल्व करेगा वो अपने हिसाब से करेगा। मतलब यहाँ पर ए और बी के मल्टीप्लिकेशन होगा, ए और बी के बीच में। ठीक है, मतलब ए ये रहा और बी ये रहा आपने। ठीक है, उन दोनों के बीच में मल्टीप्लिकेशन होगा तो आपका आंसर हो जाएगा टू अपन फिफ्टीन। ठीक है, और फिर यहाँ पर माइनस कर देंगे टू अपन फिफ्टीन। चलो सॉल्व करो, एलसीएम क्या होगा फिफ्टीन। तो देखो एलसीएम फिफ्टीन होने के कारण यहाँ पर फाइव से मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पर थ्री से, तो यहाँ पर फाइव इंटू वन और यहाँ पर थ्री इंटू टू मतलब सिक्स माइनस टू। फाइनल आंसर क्या आने वाला है, देखो five plus six minus two answer होगा नाइन। नाइन अपन फिफ्टीन कैंसिल करोगे तो तीन तीन से कैंसिल होगा, ऊपर थ्री से कैंसिल होके थ्री लिख सकते हो और नीचे थ्री से कैंसिल करके फाइव लिख सकते हो। ये अपना फाइनल आंसर आ गया, हो गया। अब दूसरा क्वेश्चन क्या बोला है, no one can solve the example, no one can solve example, no one can solve example.
मतलब देखो कोई सॉल्व ही नहीं कर पाए, मतलब बहुत टफ क्वेश्चन था, किसी को आता ही नहीं, सॉल्व ही नहीं कर पाए। तो इसका मतलब क्या हो गया, देखो ए को भी सॉल्व करना नहीं आए और उसके साथ साथ बी को भी सॉल्व करना नहीं आए, तभी पॉसिबल है। ए को भी सॉल्व करना ना आए एंड बी को भी सॉल्व करना ना आए, दोनों का क्वेश्चन गलत हो गया। यही तो पूछा क्वेश्चन। और ये जब भी क्वेश्चन में पूछते हैं तो इसकी फॉर्मूला पता है क्या है, one minus P of A union B होती है। ठीक है, एक फॉर्मूला याद रख लेना, इसकी फॉर्मूला क्या होती है, one minus P of A union B. मतलब देखो यहाँ पर वन में से अगर आप माइनस करते हो तो ये ए यूनियन बी तो अभी हमने निकाल दिया ना, ये रहा, ठीक है। तो बस यहाँ पर आपको थ्री अपन फाइव करके माइनस कर देना था, तो देखो आंसर आ जाएगा टू अपन फाइव, ठीक है। और भी तरीका है इसको सॉल्व करने का, और भी एक तरीका है। देखो आपको क्या फाइंड करना था, P of A dash intersection B dash, और मैंने आपको बोला था ये जो क्वेश्चन है वो इंडिपेंडेंट solution का है, मतलब इंडिपेंडेंट के लिए आप क्या करोगे, A dash into B dash दोनों को मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, ये मैंने प्रीवियस वीडियो में भी आपको बताया। लेकिन ये जो फॉर्मूला है वो सिर्फ इंडिपेंडेंट प्रॉब्लम में ही चलेगी। मतलब देखो ए डैश नहीं है आपके पास अभी, तो ए डैश आप ढूंढ सकते हो इधर से, ठीक है। इसके ऊपर से आप ए डैश फाइंड कर सकते हो कि ए डैश अगर मुझे फाइंड करना है तो क्या हो जाएगा, one minus P of A, मतलब one minus one upon three, मतलब क्या हो जाएगा टू अपन थ्री, ठीक है। और बस आपको यहाँ पर मल्टीप्लाई करना था, टू अपन थ्री आ गया इंटू बी डैश तो आपको क्वेश्चन में ही दे रखा था, ये रहा क्वेश्चन में ही बी डैश दे रखा था, ये रहा बी डैश, मतलब थ्री अपन फाइव यहाँ पर करते हो तो आपको अपना थ्री थ्री कैंसिल करके फाइनल आंसर लिख देना है टू अपन फाइव, ठीक है। तो देखो यहाँ पर दोनों तरीके से क्वेश्चन सही सॉल्व हुए, ठीक है। लेकिन ये जो दोनों तरीके हैं उसमें ध्यान रखना, ये जो दूसरा तरीका है वो सिर्फ इंडिपेंडेंट क्वेश्चन के लिए ही होगा, ओके, सिर्फ इंडिपेंडेंट क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन, ये जो फॉर्मूला है वो जो मैंने लेफ्ट साइड लिखी है वो कहीं पर भी आप यूज कर सकते हो, चलेगी, ठीक है। इंडिपेंडेंट हो या ना हो दोनों में चलेगा।
चलिए तो देखो नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बाकी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आने वाले। ओके, तब तक के लिए गुड बाय।